हेलो दोस्तों, जवान मूवी के एक्टर शाहरुख खान को मुंबई पुलिस ने Y Plus कैटेगरी की सुरक्षा मुहैया कराई है। किंग खान को हाल ही में माफिया गैंगस्टर से जान से मारने की धमकी मिली, जिसके बाद मुंबई पुलिस ने उनकी सुरक्षा को बढ़ाते हुए Y Plus security का कवर दिया है। शाहरुख खान से पहले सलमान खान को भी जान से मारने की धमकी मिली थी, जिसके बाद उनको Y Plus security मिली थी। लेकिन क्या आप जानते हैं Y Plus security में किस तरह की सुरक्षा होती है? यह सिक्योरिटी भारत की वीआईपी सुरक्षा में से एक है। ऐसे में शाहरुख खान को Y Plus security के तहत छह हथियारबंद जवान 24 घंटे शाहरुख खान के साथ रहेंगे। इससे पहले शाहरुख खान के साथ दो सिक्योरिटी फोर्स रहते थे। हालांकि Y Plus security में 11 सुरक्षाकर्मी उनके साथ रहेंगे। यह हाई सिक्योरिटी शाहरुख खान और सलमान खान से पहले कंगना रनौत और विवेक अग्निहोत्री जैसे फिल्मी सितारों को मिल चुकी है। बात करें किंग खान की तो पुलिस को खुफिया जानकारी मिली है कि शाहरुख खान को जान खान को जान का खतरा है। पता चला है चला है कि हाल ही में उनकी फिल्म जवान और पठान के हिट होने के बाद शाहरुख खान अंडरवर्ल्ड गैंगस्टर के निशाने पर हैं। पुलिस के मुताबिक शाहरुख खान ने हाल ही में महाराष्ट्र सरकार को अपनी फिल्म पठान और जवान की सफलता के बाद जान से मारने की धमकी मिलने की जानकारी दी थी। इसके बाद महाराष्ट्र सरकार ने उनकी सिक्योरिटी को बढ़ाने का फैसला किया। महाराष्ट्र सरकार की पॉलिसी के अनुसार सिक्योरिटी कवर उन नागरिकों को प्रदान किया जाता है जिनको जान का खतरा होता है। ऐसे मामले में नागरिकों को सुरक्षा के लिए फीस देनी पड़ती है या सिक्योरिटी अमाउंट जमा कराना पड़ता है। दोस्तों, अगर आपको ऐसी न्यूज़ से अपडेट रहना है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। धन्यवाद।